नमस्कार दोस्तों, राधे राधे सभी को। एक बहुत ही ज़रूरी वीडियो उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जिनका आज का दिन अच्छा नहीं रहा। आज आरआरबी का Result डिक्लेयर हुआ, स्केल वन के लिए ऑफिस असिस्टेंट, इन दो पोस्ट के लिए अपने बात करेंगे और इनमें अच्छा Result नहीं आया, मतलब फाइनल हर्डल हम क्लियर नहीं कर पाए। वो जो एक सीट जो हम सोच रहे थे कि सर हमें मिलेगी इस साल और एक जनवरी के साथ एक बहुत तगड़ी शुरुआत होगी और फाइनली हम फाइनेंशियली स्टेबल हो जाएंगे और अपना एक नया फेज करियर का स्टार्ट करेंगे, अपने जीवन का स्टार्ट करेंगे, बट ऐसा हो नहीं पाया। तो जितने बच्चे भी वीडियो देख रहे हैं, वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा, किसी प्रकार का कोई प्रमोशन नहीं, ना कोई एड वैड आएगा अपने, सिर्फ क्योंकि आप लोगों के जिस तरह के मैसेज आए हैं, क्योंकि मैं आपका सिर्फ एक टीचर नहीं हूँ, एक मेंटर भी हूँ, तो मेरा फर्ज बनता है कि आगे का रास्ता भी मैं आपको दिखाऊं, सिर्फ रीजनिंग से रिलेटेड ही नहीं, बाकी साइकोलॉजिकली मेंटली भी, कि कैसे इस जो एक अंधेरा जो छा गया है ना एकदम से चारों तरफ जो अंधेरा ही अंधेरा दिख रहा है और निकलने का रास्ता नहीं दिख रहा है, तो वो मैं आपको निकाल के लेकर जाऊं। तो वीडियो एंड तक देखिएगा, स्पीड अपने इंक्रीज करके देखिएगा जिससे कि समय आपका बचे, ठीक है जी। तो आज की बात है रिगार्डिंग फेलियर। फेलियर किसमें सर? फेलियर आरआरबी चाहे पीओ में हो चाहे क्लर्क में हो। तो सबसे पहली चीज जो अपने को सोचना है इसके रिगार्डिंग वो ये कि क्या कट ऑफ थी और क्या अपने नंबर आए। क्या कट ऑफ थी कि भाई हमारे स्टेट से let's say आपका आरआरबी क्लर्क का था, आरआरबी क्लर्क का था सर, हमारा, हमारे जो मार्क्स आए, जो हमारे मार्क्स आए और जो कट ऑफ रिक्वायर्ड था उसमें गैप कितने का है। This is the first point जो अपने को सोचना है, जिसके बारे में अपने को एनालिसिस करना है। Let's see, let's suppose कि ये जो डिफरेंस है वो वन मार्क्स के अंदर अंदर है। हो सकता है आप रिजर्व लिस्ट में, रिजर्व लिस्ट में है तो, तो फिर बहुत ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं, रिजर्व लिस्ट जनरली क्लियर हो जाती है, ठीक है, वन मार्क्स के अराउंड तक की तो रिजर्व लिस्ट क्लियर हो जाती है। अब लेट्स सपोज कि यार वन मार्क्स के अंदर का ही गैप है सर, पर रिजर्व लिस्ट में नाम नहीं है, तो, तो भाई आप लोगों को बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपकी जो तैयारी है ना एक सेलेक्टेड कैंडिडेट के बराबर की तैयारी है। और ऐसी आपका मन रखने के लिए नहीं बोल रहा, ये एक प्रैक्टिकल बात मैं बता रहा हूं। तो फिर सर हम क्यों नहीं है वहां पर, हम बाहर क्यों है? वो तो बड़ा डिफरेंस है ना, वो बिल्कुल बड़ा डिफरेंस है। उसका जो एग्जैक्ट कारण है ना वो यही है कि उसका वो जो प्रिपरेशन का फाइनली कंक्लूड होने का समय आ गया था और आपका अभी नहीं आया था, बस प्लेन एंड सिंपल दिस। ऐसा नहीं कि आपने कोई कमी छोड़ी थी, आपने मेहनत कम की थी या आपने बढ़िया से तैयारी नहीं की, आपने एग्जाम अच्छा नहीं दिया, सब आपने कहा, बट आपका टाइम अभी नहीं था, थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। पर ये मत बात भूलना, जब आपका समय आएगा ना, और आएगा वो, पर वो तभी आएगा जब हम इस मेहनत को ना छोड़ें। ऐसा ना हो कि जब देने का समय आए आपको, या फिर वो चीज़ मिलने का समय आए, पर आपने उस वो लगन, वो मेहनत, वो सिंसेरिटी छोड़ दी, तो फिर नहीं मिलेगा। तो जिन बच्चों का एक मार्क के अंडर अंडर का है, जिनका मैंने बताया रिजर्व लिस्ट में नहीं है, उनको तो बिल्कुल ही टेंशन लेने की जरूरत नहीं। sbi Clerk आपका नेक्स्ट जो टारगेट रहने वाला है उसमें आप बहुत बढ़िया करोगे। और मैं आपको एक बात बता देता हूँ, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका सिलेक्शन हुआ है ना, वो बिल्कुल मस्त हो जाएंगे, एकदम कैजुअल हो जाएंगे। वो sbi Clerk उतनी इंटेंसिटी के साथ नहीं दे पाएंगे, चाहे कुछ भी हो जाए, बहुत कम दे पाएंगे। तो वहां पर एक एक्स्ट्रा अपॉर्चुनिटी आप लोगों के लिए है। आप यही लेवल की और, और तगड़ी इंटेंसिटी के साथ और ज्यादा आप में आग जल जानी चाहिए। कोई नहीं, इसमें रह गए, अगले वाले में छोड़ेंगे नहीं, जो इतना रह गया ना इसको भी पूरा कर देंगे, क्योंकि वो लोग उस इंटेंसिटी से लड़ेंगे नहीं, बट आप में वो आग आप जला सकते हो, आपके पास वो ईंधन है कि उस तरह की आग जल सकती है अंदर, उस इंटेंसिटी की मेहनत आप कर सकते हो। तो खुद उसको पॉजिटिव बनाओ, उसको आप फ्यूल बनाओ, क्योंकि आपकी प्रिपरेशन ऑलरेडी एग्जाम क्लियर करने वाली लेवल की है। तो आप लोगों को बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, बस लगे रहो। sbi Clerk आपके लिए ही है, मेरा मानना है। बहुत सारे ऐसे बच्चे जो आरआरबी में कुछ कुछ से रह गए हैं ना, उन लोगों को देख लेना, आप हो ना, देख लेना, अगर मेहनत करोगे ना सही से इंटेंसिटी, आपका sbi Clerk निकलेगा हंड्रेड परसेंट। ऐसे लोग निकालते हैं sbi Clerk। और आपके लिए तो बहुत अच्छी चीज है, sbi Clerk pre भी नहीं हो उससे पहले Result डिक्लेयर हो गया। तो जिन बच्चों का RRB PO वगैरह में हो गया, इवन RRB clerk में भी जिनका हो गया, उनका भी आप देखोगे थोड़ा इंटेंसिटी लेवल कम हो जाएगा। उस लेवल से नहीं, एक बार इंसान वो बोझ हट जाता है ना तो थोड़ा सा चलो यार करो या मरो वाली सिचुएशन से तो निकल गए। तो कई बार ये अच्छी चीज काम आती है, पर ज्यादा टाइम मैंने ये देखा है कि बच्चा थोड़ा रिलैक्स हो जाता है। तो आपके पास अच्छा मौका होगा निकलने का। अब यहीं पर आप नेगेटिव पे चले जाओगे, नेगेटिव लाइन पे चले जाओगे, तो बस जो आपने एक लेवल बना लिया था ना कि सर ये अगर लेवल है और मैं बिल्कुल यहीं पर पहुंचा हुआ हूं, तो फिर वो नीचे आने लग जाएगा। यहां से अपने को रुकना नहीं है, इसको आगे ही बढ़ाना है। और जो ऑलरेडी यहां पर जस्ट पहुंचे हुए हैं ना कैजुअल होके, वो नीचे गिरने लगेंगे, तो आप सरपास कर जाओगे यार sbi Clerk में, टेंशन मत लो। अब दूसरे वो स्टूडेंट्स जिनके ठीक ठाक गैप था, मतलब तीन चार का, पांच छह का, तो आप लोगों से मैं बस ये जानना चाहूंगा, ऑनेस्टली खुद से पूछो यार, पेपर कैसा गया था आप लोगों को, ऑनेस्टली पूछो खुद से। मैं कोई ऐसे नहीं कि जस्ट Result आने वाला है तो Result अच्छा ही आना चाहिए, ऐसा नहीं होता यार। एग्जाम जब अपने अच्छा करके आते हैं ना, जब एग्जाम अच्छा दे के आते हैं तो ही अच्छे Result आने की संभावना होती है, तो भी श्योर नहीं होता। और अगर एग्जाम अच्छा नहीं गया तब तो Result खराब ही आएगा, वो अच्छा नहीं आ सकता। अच्छा होने के बाद भी संभावना बनती है कि अच्छा होगा। तो एक बार खुद से पूछना जरूर, जिनका गैप ज्यादा, यार मैंने सच में एग्जाम अच्छा दिया था क्या, मतलब जो होना चाहिए आरआरबी क्लर्क के लिए, जो RRB PO के लिए, अगर नहीं दिया था तो फिर किस बात की टेंशन ले रहे हो? फिर तो आपका तो पूरा का पूरा फोकस इमोशनल होने के बजाय प्रैक्टिकली एनालाइज करने का है कि भाई आरआरबी मैंने एक टाइम पे दिया था और अब वो टाइम है, उसमें कुछ महीने निकल गए, तो जहां जहां पर मेरे नंबर कम आए हैं, क्या उस चीजों पे मैंने काम किया है इन महीनों में, क्या इस पे मैंने मेहनत की है, की है तो आप बिल्कुल राइट ट्रैक पे हो, और नहीं की है तो फिर यार कौन जिम्मेदार है, आप बताओ मेरे को। अगर नहीं की है तो फिर कौन जिम्मेदार है, आप ही हो। चलो अभी तक नहीं की तो जब जागो तब सवेरा, आज से करना स्टार्ट करो यार, तो आपके सामने है, दूध का दूध पानी का पानी हो चुका है ना, अपने को पता चल चुका है कि कहाँ अपने कम रहे, तो उस पर काम करो। अब तीसरे जो बड़े कम बच्चे होते हैं वो कि सर गैप बहुत ज्यादा आ चुका है, बहुत बड़े गैप से जो रह गए, तो उनको अभी अच्छे से तैयारी करने की जरूरत है। आप बिल्कुल आप वैसा मत लो, आप 2024 को एक नए साल की तरह लो, पूरा एक नया सेटअप। ऐसा मान लो 2023 में तो सर जस्ट हम यूज टू हो रहे थे चीजों के कि कैसे होते हैं, तैयारी कैसे होती है, कैसे प्रिपरेशन करनी होती है, किन टीचर्स को फॉलो करना है, कौन कौन से एग्जाम्स होते हैं, एग्जाम्स के फील क्या रहते हैं, है ना, उनका था। अब 2024 हमारे लिए एक्चुअल में जो मेन जो लड़ने वाली जो जगह होगी वो 2024 होगी, ठीक है जी, कोई टेंशन नहीं। अब नेक्स्ट सवाल आता है कि सर व्हाट्स नेक्स्ट, मतलब कि अब आगे क्या करेंगे सर, आगे हम कैसे अप्रोच करें, व्हाट्स नेक्स्ट, आगे क्या अप्रोच करें। तो आगे कुछ ऑप्शंस आप लोगों के लिए। सबसे बड़ा और सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन जिसको मैंने ऑलरेडी टच कर दिया है वो है sbi clerk. SBI clerk pre का जो एग्जाम है, sbi clerk प्री का जो एग्जाम है आपका कुछ ही दिनों में है। भूल जाओ, जैसे कि मैंने कहा भूल जाओ सारी जगहों को, सारी चीजों को भूल जाओ। ये जो sbi clerk का जो एग्जाम है ना, ये जो आरआरबी में जो बच्चे फेल हुए हैं ना थोड़े थोड़े मार्जिन से, तीन नंबर, चार नंबर, एक नंबर, दो नंबर, आप लोगों के लिए है ये वैकेंसी, आप लोगों के लिए है ये एग्जाम। अब डल होके डीमोटिवेट होके बैठ जाओगे तो कुछ नहीं होने वाला, उल्टा और ज्यादा परफॉर्मेंस गिरेगा। बट यहीं पर इंटेंसिटी और ज्यादा बढ़ाओ, और ज्यादा इंक्रीज करो, और ज्यादा मेहनत करोगे ना, तो वो जो सेलेक्टेड बच्चे हैं ना उनको छोड़ दोगे पीछे, क्योंकि वो उस इंटेंसिटी से अब नहीं पढ़ पाएंगे, कुछ पढ़ पाएंगे, ज्यादातर नहीं पढ़ पाएंगे। तो ये आपके लिए एक विंडो खुल रहा है, एक विंडो ओपन होना स्टार्ट हो रहा है आप लोगों के लिए ये sbi clerk में। अब आपके ऊपर है निकलना है कि नहीं निकलना, अंधेरे से निकलना है ना, विंडो ओपन हो रहा है, विंडो ओपन हो रहा है, निकलना है कि नहीं निकलना ये आपके ऊपर है।
तो ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी रहेगी हम लोगों के लिए sbi clerk की। इसके अलावा इसके अलावा सर जो पेंडिंग रिजल्ट्स हैं हमारे, जो पेंडिंग रिजल्ट्स है ना, जैसे कि आईबीपीएस पीओ मेंस का दे रखा है सर, आईबीपीएस क्लर्क मेंस दे रखा है, एसबीआई पीओ मेंस दे रखा है, तो ये सब एग्जाम्स भी तो हैं। अभी आईडीबीआई वगैरह का एग्जाम दे रखा है आपने, आरबीआई असिस्टेंट वगैरह का दे रखा है, तो ये सारे भी हैं। तो ऐसे नहीं कि सर हम इसमें फेल हो गए तो फेल ही हो गए, यार आपको समझाया तो है, समझाया तो है। जेवलिन थ्रो का गेम है बैंकिंग एग्जाम, एक मौके नहीं मिलते, कई मिलते हैं, सारों में नहीं अच्छा करना होता है, एक में भी अच्छा कर लिया ना तो लाइफ सेट हो जाती है। वो गोल्ड गोल्ड वाला थ्रो एक बार ही फेंकने की जरूरत है, बार बार नहीं। कोई तीन बार सिल्वर फेंक रहा है और कोई एक बार ही गोल्ड वाला थ्रो फेंक रहा है ना, तो एक बार जिसने गोल्ड थ्रो फेंका है उसको गोल्ड मिलता है, सिल्वर जिसने तीन बार फेंका है उसको नहीं। तो अपना भी वही गेम है कि जो है, चाहे आरआरबी में फेल हो जाए, पीओ में हो जाए, क्लर्क में हो जाए, आईबीपीएस क्लर्क, एक भी निकाल लिया, जैसे आईबीपीएस पीओ ही निकल गया, तो बस वहीं पर लाइफ सेट हो जाएगी। तो ये प्रैक्टिकल थॉट रखना जरूरी है। बहुत ज्यादा ये जो सैडनेस है ना, इसको चिपका के मत बैठो कि गाने वाने सुनने बैठ जाएंगे, कितना जीवन में दुख है। जबरदस्ती का दुख मत लाओ जीवन में, कुछ दुख नहीं है इतना ज्यादा तगड़ा अपना। कुछ बच्चों के जरूर होगा जिनके यार लास्ट अटेम्प्ट था कि सर आरआरबी क्लर्क के रिगार्डिंग लास्ट था या पीओ के रिगार्डिंग लास्ट था, अब आईबीपीएस पे एसबीआई पीओ, उनके लिए थोड़ी सिचुएशन डिफिकल्ट जरूर है, पर उनको भी अभी मेंटली स्ट्रांग रहना है अगर आपने आईबीपीएस पीओ एसबीआई पीओ दे रखा है तो। पर बाकी क्लर्क वालों को बस ये है कि हाँ सर क्लर्क की लास्ट अपॉर्चुनिटी थी, तो अपने पास sbi clerk की बहुत अच्छा मौका है यार, आपको वही तो मैं समझा रहा हूँ। इस पॉइंट से, आज एक तारीख है, इस पॉइंट से जो यहां से स्ट्रांग हो जाएगा ना, वो ये एग्जाम निकाल देगा। ये तो ऑलरेडी आप कर चुके हो, उसके बाद इंटरव्यू इंटरव्यू कराएगा, उसमें अच्छा करना, वो तो मेंस अच्छा हो जाएगा, तो इंटरव्यू का ऑलरेडी आपको मोटिवेशन मिल जाएगा, आप अच्छा तैयारी तो एटलीस्ट कर लोगे, अपना बेस्ट तो देने की कोशिश कर लोगे। बट इसके लिए यहां से ये मौका है अपने, फोड़ देंगे अपने, याद रखना आपके लिए यही है। जो बच्चे कुछ कुछ मार्क्स से रह गए ना, आप लोगों के लिए ये sbi clerk का रिक्रूटमेंट कमाल कर दोगे। बस वही है कि यहां से क्या करते हो आप, दो रास्ते जाएंगे, यहां से दो रास्ते जाएंगे। एक तो वो जहां पर सर डाउन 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 होते जाएंगे, रिजल्ट्स को लेके, पुराने फेलियर्स को लेके सोचते रहेंगे, मम्मी पापा कितने एक्सपेक्टेशन, घर वालों के एक्सपेक्टेशन, बार बार रिजल्ट को फेलियर बार बार बताना सर, ये चीजें सोचेंगे, नेगेटिव थॉट्स, उससे पूरी तरह गिर जाएंगे। और एक बच्चे होंगे, क्या हो गया, क्या हो गया? दूसरे बच्चे कौन से होंगे? क्या हो गया? नहीं हुआ, थोड़े से ही तो नहीं हुआ, ऐसा तो नहीं कि पंद्रह बीस मार्क्स रह गए। sbi clerk तो आ रहा है ना, कई महीने हो गए ना इसको तो, तब तक मैं तब तब से इम्प्रूवमेंट कर लिया, तब से बढ़िया कर रहे हैं, प्री के एग्जाम लगा निकाल रहे हैं, मेंस के लिए पूरी कोशिश चल रही है, sbi clerk निकालेंगे बिल्कुल, और ज़्यादा मेहनत करेंगे और ज़्यादा अच्छा करेंगे, इतना ही तो फर्क निकालना है, वो फर्क निकाल देंगे। वो जो इस एटीट्यूड के साथ जो अप्रोच करेंगे उस उस बैच में से आपको बच्चे निकलते हुए दिखेंगे, दूसरे वाले से कुछ नहीं होने वाला। तो अब चॉइस आपके पास है, अब चॉइस आपके पास है, आपको किस रास्ते पे चलना है। वो रास्ता जो श्योर शॉट फेलियर की तरफ लेकर जाएगा या वो रास्ता जहां पर सक्सेस की अच्छी पॉसिबिलिटी, अच्छी संभावना है। ठीक है जी, तो ये वीडियो स्पेसिफिकली आप लोगों के लिए बनाया गया था जिनका नहीं हुआ, जो लो फील कर रहे हैं, जिनको रास्ता नहीं दिख रहा, आपको कुछ पॉइंटर्स बताए हैं, प्रैक्टिकली चीजें बताइए और अपने एक्सपीरियंस से बताइए, ऐसे हवा में कुछ भी नहीं कह दिया। 2020 से बच्चों को पढ़ा रहा हूँ ऑनलाइन में, देखता हूँ हर साल क्या क्या होता है, कैसे कैसे होता है और कैसे बच्चे अपने गिर के कैसे खुद को उठाते हैं, और ऐसे भी देखे हैं जो गिर के फिर कुछ नहीं कर पाते, अपने आप को उठा ही नहीं पाते हैं कभी भी। बट ऐसे बच्चे भी खूब देखे हैं मैंने जो गिर के खुद को उठाते हैं, फेलियर होता है फिर अगले टाइम फोड़ देते हैं, सरप्राइज कर देते हैं सबको। मेरा एक स्टूडेंट है अभी जिसका मैंने डाला भी अभी, सुयश करके, सुयश करके स्टूडेंट है, लास्ट ईयर RRB PO में वन मार्क्स से रह गया था। RRB PO 2022 में वन मार्क्स से उसका सिलेक्शन नहीं हुआ था इस बच्चे का, सुयश झा करके नाम है उसका, मैंने पोस्ट भी डाल रखा है, आप देखना जरूर। रीजनिंग मुझसे ही पढ़ा था, अपना पेड पेड स्टूडेंट था ये। इस बार बिहार स्टेट से उसने टॉप किया है, बिहार स्टेट से क्या किया उसने, टॉप किया है, बिहार स्टेट में हाईएस्ट नंबर लेकर आया है वो। आपकी वाली सिचुएशन में है, वन मार्क की जगह टू हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, सेम सी सिचुएशन है, बराबर सही गेम है। इतना बड़ा झटका लगना और उससे फिर टॉप कर देना, ये रास्ते पे चलना है अपने को, ये रास्ते पे चलना है अपने को, तब मजा आएगा ना। तो ऐसे नहीं कि एग्जाम्पल्स नहीं है, ऐसा नहीं है कि सर हम अकेले हैं, ये तो जीवन में किसी के साथ कभी प्रॉब्लम नहीं, बहुत कॉमन है यार। आपको ऐसा लग रहा है कि यार ये तो सिर्फ मेरे साथ ही सब खराब हो रहा है, ज्यादातर लोगों के साथ यही हो रहा है। बट उसके बाद जो चीजें की जा रही है ना, वहां पर फिर बाइफर्केशन निकल रहा है, वहां पर फिर वो डिवीजन आपको देखने को मिलेगा। एक बच्चा जो लगा रहेगा, उल्टा और ज्यादा इंटेंसिटी बढ़ाएगा, उसको एक ईंधन की तरह यूज करेगा इसे, और एक जो पुरानी यादें, नेगेटिव थॉट्स, इसी में लगा रहेगा, पढ़ने की कोशिश तो करता रहेगा पर उसी में घिरा रहेगा। आपको डिसाइड करना है आपको क्या बनना है। ठीक है जी, तो चलिए आज के सेशन में इतना ही, और उम्मीद मैं करूंगा इस वीडियो से आपको एक नई ऊर्जा मिलेगी, एक नई एनर्जी मिलेगी, आगे का रास्ता आपको पता चलेगा। और आज रात से नहीं, आज रात प्लानिंग करो अच्छे से, और कल से मैं चाहता हूं पूरे जोश के साथ लग जाओ, sbi clerk अपने को निकालना है और आप लोग भी निकालोगे, देख लेना। आप में से बहुत सारे बच्चे जो आज ये वीडियो देख रहे हैं वो sbi clerk के फाइनल Result में मेरे को मैसेज करेंगे और आपको मैं स्क्रीनशॉट शेयर करूंगा कि सर आपने वो वीडियो बनाया था, आपने वो बताया था, और उसके बाद जो इंटेंसिटी, जिस इंटेंसिटी से काम किया था ना, जो एनर्जी से काम किया था, वो आज मेरे को सिलेक्शन दिला रहा है। तो सीरियसली लेना इन बातों को, ठीक है। चलो, now that's all for today session. Radhe Radhe, Radhe Radhe, Radhe Radhe.